कपड़े से अपना मूझ शुपाते ये लोग हैं आरोपी धोखा धड़ी के कम समय में ज़ादा पैसा कमाने की चाहने इन्हें बना डाला है अपरादी बैंक को एक करोड पंदरह लाख का लगाने वाले थे चूना ये मामला राची के अरगोडा थाने का है जहांके पंजाब नेशनल बैंक में एक बड़ा फरजी वाड़ा होने से बच गया कपड़े से मुझ शुपाते इन लोगों पर आरोप है पंजाब नेशनल बैंक से 2,80,000 रुपए फरजी तरीके से निकालने का ये अरगोडा थाना में पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा एक केस किया गया है यूपी के एक गौर्मेंट और्गाइशन का लगभग एक कड़ोर 12-13 लाग का चेक पंजाब नेशनल बैंक में पूजा कुमारी और रानी कुमारी के नाम से दिया गया है रुपेश कुमार, रानी कुमारी, रजनी कांथ और पूजा गुपता नाम के इन अभियुक्तों ने धोखा देने में सभी को पीछे छोड़ दिया मामला सिर्फ 2,80,000 रुपे निकालने तक ही सिमित नहीं रहा बलकी पूजा और रानी नाम की इन दो लड़कियों पर ये भी आरोप है कि इन दोनों ने पंजाब नेशनल बैंक से उत्तरपरदेश परिवहन निगम के 1,15,000,000 रुपे का फर्जी चेक ये दोनों अपने नाम से भंजाना चाहती थी लेकिन ब्रांच मैनेजर की सूजबूज से ये बड़ा फर्जीवाड़ा होने से बच गया पुलिस की माने तो ये दोनों लड़कियां एक ही मुहले में रहती थी और दोनों के पतियों ने फ्रॉड का ये काम किया था पहरहाल बैंक और पुलिस की ततपरता से आज ये सलाखों के पीछे हैं लेकिन इसमें सबसे एहम सवाल ये है कि कम समय में पैसा कमाने की चाहत क्या इतनी बड़ी हो गई जिसके कारण पती अपनी पतनी को मुहरा बनाने के पहले एक बार भी नहीं सोचता ऐसे में ये कहना घलत नहीं होगा कि आज पैसे के हाथों इंसानियत भी बिक चुकी है शिकंजा के लिए कौर प्रकाश के साथ कुमुद रंजन की रिपोर्ट